कोई नई सरकारी नौक्री की कोई घोशना नहीं हुए जो तीस लाख सरकारी पद खाली है उनकी निवक्ति के संब्द में कोई बाते नहीं बाते क्या हुई अगले पाँच वर्षों तक एक करोड युवाओं को जो बड़ी प्राइवेट कंपनियां उसमें पाँच जार के वितनमान पर असाई नौक्री दी जाएगी मतलब प्रती वर्ष बीस लाख नौजवानों को ही पाँच हजार की नौक्री होगी जिसमें आई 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 टी से पढ़े हुए जो इंजनियर है उनको भी पाँच हजार की नौक्री दी जाएगी जो आई टी आई से पढ़े हैं उनको भी पाँच हजार की नौक्री है यह बजट है परिये टन पर उसमें कितने रोजगार स्विजन होगी उसकी कोई परिकलपना नहीं की गई हम कह सकते हैं कि यह बजट ऐसा है कि कि किसी को यदि कैंसर हुआ है तो डाक्टर बोलेगा उसमें बैंडेट लगा दो मतलब खाओ ऐसा भयानक है जिसमें आदमी की जीवन लिला समाप्त हो सकती है उसको कहा जा रहा है कि तुम बैंडेट लगा लो गाओ पर उसकी सर्जरी नहीं है उसकी केमो तेरपी नहीं होगी ये बजट है हमारे वितमंत्री जब बजट पर रहे थी उनको भी नहीं समझ में आ रहा था कि बजट है क्या हम किसके लिए ये दस्तावेच पर रहे हैं शिक्षा पर कोई भी बाते नहीं स्वास पर कोई बाते नहीं इलाज महेंगा होगा सोना सस्ता होगा लोगों को कहा गया ज्यादा से ज्यादा मुबाइल कर दिये और यदि एक मुबाइल है तो चार चार्जर खर दिये क्योंकि उसमें दाम घटा दिया गया महंगाई पर कोई बाते नहीं जीडीपी का परिकलपना केवल सपना रह गया मिनिल क्लास जो मध्यमाईवर के लोग है जो थोड़ा बहुत बचत करते थे कहीं शेयर में लगाते थे कहीं म्यूच्यूल फंड में लगाते थे उनको नसीहत दी गई कि ऐसा मत करें बजार के हाला ठीक नहीं आपके पैसे डूप जाएं हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद